सेक्शन 23 इस चैप्टर के अंदर टोटल कितने से 22 से 27 कर चुके हैं 27 कर चुके हैं 23 का बेसिक देखा अब 23 को पूरा डिटेल अभी खतम कर देंगे उसके बाद 24 रह जाएगा और 25 चब्विस तो 5 मिनट का काम है उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है सर यहाँ पर यह बताता है हमें annual value annual value कैसे निकालोगे उसकी बाते बताएगा सर यहाँ पर different situation है situation बोलो तो पहले समझिएगा कितने situation है सारे situation मैं roughly लिख देता हूँ situation number one आपका house हो सकता है let out हो for full year let out हो for full year तब क्या होगा मैं हर किसी के नीचे ही करवाता जाऊँगा example के साथ sir situation number two ऐसा भी possible है कि आपका house self occupied हो self occupied का मतलब आप खुदी रह रहे हो तो क्या होगा तब कैसे calculation होगा sir हम खुद भी रहेंगे किराये पे नहीं देंगे तब भी निकालना है जी हाँ तब भी house property हमें निकालना पड़ता है अब आपका house property जो आपका घर है वेकेंट हो sir वेकेंट का मतलब आपका खाली हो पूरे साल आपने सोचा किरायदार आएगा आएगा लेकिन आए नहीं lockdown में पता ही है कई लोगों का साल साल भर पूरा घर खाली रहा है तो वेकेंट हो तब कैसे calculation को हम handle करेंगे ऐसा हो सकता है कि आपका house आपका house पॉसिबल है थोड़ा इधर लिखते हैं पार्टली लेट आउट एंड पार्टली सेल्फ उक्यूपाइड ओन दा बेसेस ओफ टाइम इसका मतलब सर इसका कहने का मतलब क्या है आपका घर कुछ समय तक आपका किराय पे था और कुछ समय पे आप खुद रह रहे हो जैसे कुछ लोग क्या करते हैं के घर ले रख रहा है जो कहीं घूमने के लिए आते हैं तो बोलते भईया खाली कर दो दो मेने हम रहेंगे फिर चले जाएंगे फिर दुबारा किराय पे रह लेना यानि कुछ समय हम रहे और कुछ समय किरायदार पे तो दोनों कंसेप्ट आ गया सर्फ ऑक्युपाइट वाला भी और लेट आउट वाला भी लेकिन किस बेसिश पर आपका यांव काम बेसिश्र टीन मेंने चार मेंने इस तरीके से आठ मेंने आठ मेयने और फिर चार मेने तरीके से होगा सबके एक्जामपल लेंगे सबका प्रैक्टिकल एक कुश्चन करके देखने वाले ऐसा नहीं कि अभी खतम होगा कि सर कि हो सकता है आपका कि वेन आपका हाउस यह कि पार्टली लेट आउट हो और पार्टली यह से銃 उक्यूपाइड हो सर ऐसा पॉसीबल यह तो दोनों सेम हो गया लेकिन सर यहां पर रहेगा ऐसा और पेसिस ऑफ यहां पर रहेगा on the basis of एरिया, ऐसा होता है कई बार, क्या आपका घर है, आपने थोड़ा से एरिये में आप खुद रह रहे हूँ, कुछ एरिया आपने बोला इतने एरिये को किराये पे, जैसे PG बगरे में ज़्यादा होता है, एक स्टूडेंट है, घर है, तो उसने क्या करा है, चार कमरे का सेट ह उसका तबला चार कमरे क्या करेंगे, कुछ पैसे ही आ जाएंगे, एक कमरा उसने किसी और को, पूरे साल आप भी रह रहे हो, पूरे साल किरायदार भी रह रहे है, लेकिन आपका घर एक ही है, तो इसका मतलब आपका घर area basis पे किराय पे दिया गया है, self occupied भी है, let out भी है, ले मैं दो मैने रहता हूं पांचो कमरे में, और किरायदार पांचो कमरे में रहते हैं, बाकी के 10 मैने, यहाँ पे यह है, यहाँ पे थोड़ा सा फरक है, एक और भी बात है, हम पूरे को इसी चार्ट में cover कर लेंगे, जिसको visual नहीं है, बिल्कुल definitely मैं last में सारा visual करवाऊंग एक एक पॉइंट, सर और क्या भी हो सकता है, क्या, last situation है, वैसे दो situation है, लेकिन एक ही कर लेते हैं, पहले, आपके पास more than two house हो, यानि आपके पास धेर सारा घर है, या more than two house self occupied हो, यानि देख लो, government ने क्या कहा है, कि सर आप एक से ज़्यादा घर नहीं रखना आपने, अगर एक से ज़्यादा घर है, तो हम वो खाली है, हम मान लेंगे वो किराय पर है, और हमारे रूल के इसाब से उस पर टेक्स तो देना ही देना पड़ेगा, यानि हर किसी वेक्ति के लिए एक घर को restrict किया गया है, तो यह different cases है सर, कितने cases है चलिए एक बार मैं दिखा दूँ आपको कितने cases है, अगर हम सारी cases को एक बार display करें, केस नमबर वन, केस नमबर टू, केस नमबर थ्री, केस नमबर फोर, केस नमबर फाइव और केस नमबर सिक्स, छे different situation, अब जिन बच्चों को वीजबल में जब कभी भी दिखा तो मुझे बोल सकते हैं, मैं फटा-फट से उसको फिर थोड़ा सा size बड़ा कर दूँगा, जिससे कि उनको दिक्कत ना हो, ठीक है, clear, यहां तक किसी को कोई दिक्कत बताईए, हर किसी को clear दिख रहा है, जो बच्चे लाइव में है, जितने बच्चे भी लाइव में सभी को clear दिख रहा है, यहां पर, कह रहे हैं बच्चे सर, last semester में, नहीं, MCQ आएगा, इसमें भी आएगा MCQ, पर पूरा theory में बता रहा हूं, और उसके अंदर covered होगा वो सारी चीजे, last case, देखें अभी बच्चे मैंने बोला किया, सरिफ आपको यह देखना है, आपको दिख रहा है, proper या नहीं दिख रहा, किसमें क्या होगा, नहीं होगा, अभी मैंने कुछ नहीं समझाया, अभी एक-एक example लिखूँगा, और उसके solution नीचे करकर के दिखाता रहूँगा, मान लेते हैं, मुंसिपल वेल्यू, मुंसिपल वेल्यू, एक लाख, एंड फेर रेंट, दो लाख, इस्टेंडर रेंट, मान लो, एक लाख पचास अजार, और एक्चुल रेंट, मैं ए आर लिख रहा हूँ, एक्चुल रेंट, एक्चुल रेंट है हमारा, बारह हजार रुपए, पर मंद, सर मुंसिपल टेक्स, 30%, 30% ज्यादा हो जाएगा, इतना तो होता भी नहीं है, 10%, ठीक है, कैलकुलेट, कैलकुलेट, टेक्सेबल, हाउस प्रॉपटी इंकम, सर, एक ही एक्जामपल, मैं सारे सवाल में लूँगा, उसके नीचे नीचे लिखता जाऊँगा, चिंता नहीं करना है, बिल्कुल, solution देखिए, इसका सर, अगर मेरे पास यहाँ जगह नहीं होगा, पिछले पेज़ पर मैंने case बताए, case के हिसाब से लेके चलूँगा, यह हमारा सवाल है, सर, इसका solution, आंसर देखिए, मैं करने जा रहा हूँ, इसका आंसर, कहां करें, इसके नीचे कर दें, क्योंकि बाद में PDF तो देना है, चलिए, सर, आंसर, situation क्या है, आप एक बार पढ़िए, situation कहता है कि आपका घर, पूरे साल क्या रहा है, let out, किराए पे, तो जब किराए पे राया तो नॉर्मल, जो भी हमने अभी तक example देखे हैं, या जो भी example हमने किये हैं, वो नॉर्मल ही था हमारा सारा, उसी के basis पे करना है, चलिए, हर किसी को visual होना चाहिए, start करते हैं, आप देखिए, यहाँ पे हाला की compare कर सकते हैं आप, तो मैं सीधा यहाँ पे लिखना पसंद करूँगा directly, जीए बी, क्योंकि space की कमी है, और आप अच्छे से जानते हैं, आप जीए बी निकाल पाएंगे सीधा, अगर जीए बी नहीं निकाल पाएंगे तो मैं side में बता देता हूँ, पहले चेक करेंगे, मैंने इसलिए amount सीधा रिखा है, यह आजाएगा 2,00, अब जो भी answer आएगा उसमें से देखेंगे lower, तो डेड़ लाग, अब इसका आजाएगा 1,00, क्योंकि हर महिने का किराया है, तो इन दोनों में से अगें जब चेक करेंगे तो higher आएगा, तो जीए भी आगया 1,00, 44,000, हलाकि मैंने बहुत speed में किया है, तो किसी बच्चे को दिक्कत है, एक पचास, किसी बच्चे को कोई दिक्कत है, तो आप बता सकते हैं, ये working note में side में कर दूँ, कोई बात नहीं मैं आगे कर दूँ, चलिए मैं यहां working note अगर करना चाहूं, तो मैं कर देता हूं, इसी सवाल के लिए working note है, सर क्या है हमारा, MV, 1,00, fair rent, 2,00, higher ले लो, fair rent number 1, 2,00, standard rent, 1,50,000, lower ले लो, ER आगया, 1,50, compare कर लो किस से, 8RRR से, that is, 12,000, और इंटू में 12 आजाएगा, 1,44,000, जो कि आगया हमारा, इन दोनों में से higher लेंगे, जो आगया, GAV, बताएए, GAV कि हर किसी को समझ में आ है, यहां तक किसी को दिक्कत, अब सर, GAV में से minus करेंगे, municipal tax, less करिए, municipal tax, municipal tax कहता है, 10 परतीशत है, municipal कहता है, 10%, तो सर, 10% किसका लेंगे, MV का, that is, 20,000, इसको minus करेंगे, तो सवाल में आएगा, NAV, NAV क्या आएगा, 1,00, 30,000, मैंने बोला, taxable house property income निका ली है, अब minus करेंगे, 24, अच्छा, मैंने 20 क्यों लिख दिया, अब आएगा, 24A, सर, सवाल में, 24A, 30% है, अभी के लिए, 30% मान लीजिए, बाकि जब मैं, 24 section पर आऊँगा, तो एक एक section जब explain करूँगा, तो बता दूँगा, ये 24A क्यों होता है, और वैसे भी, last class में, मैंने थोड़ा hint दे दिया था, 24A होता किसलिए है, 30% किसका, 41 का, that is, आपका 42,000 रुपए, माइनस कर दीजिए, तो क्या आजाएगा, 98,000, तो सर आपका पहले केस का आंसर आ गया, आप देखोगे, पहले केस में तो आपको पता भी नहीं चलेगा, करना क्या है, पहले केस में तो बहुत नॉर्मली रहेगा, और नॉर्मली सॉल्फ भी हो गया, बताएए कोई दिक्कत, केस नंबर वन समझ में आ गया, सवाल नंबर टू पे चले, केस नंबर टू, चलिए सर, चलते हैं, केस नंबर टू, तो मैं सवाल नंबर टू यहां लिख रहा हूँ, केस यहां बनाए हुए, बाके पीछे पेज पे चले जाएंगे हम, सवाल नंबर टू, यह आगे आपके सामने, सवाल नंबर टू, थोड़ा चेंजिस करूँँगा, थोड़ा सा चेंजिस कर देता हूँ, केस नंबर, आपको समझ में आ जाएगा सार, केस नंबर वन ये वाला है, टू जो दिया है, वो इसके लिए कर रहा हूँ, टू क्या कहता है, सेल्फ उक्यूपाइड, क्या कर रहे हो सार आप, सेल्फ उक्यूपाइड कर रहे हैं, सवाल पूरा यही आया, बोल दे, बहिया, इसका rent इतना होना, चैने ठीक है, मान लिया, पडोसी बोल दे, इसका rent मान लिया, खोट बोलता, इसका rent इतना मान लिया, मैं बोल रहा है, मैं रह रहा हूँ, तो तुम सब की बाते तो जूटी हो गई, क्योंकि इसमें किष्याजार तो, NAV से हमेशा ऐसे situation में NAV आएगा 0 NAV हमेशा क्या आएगा 0 आएगा और कोई calculation यहां नहीं बैठता अगर मैं इसी को format में करके दिखा दू 24B interest वाला अभी नहीं सिखाया नहीं बात कर रहे हैं अभी बात में बात करेंगे interest वाले का कोई कहानी नहीं है interest वाली की मैं बात ही नहीं कर रहा है सिखाया ही नहीं अभी तो अभी तो 23 चल रहा है तो 24 का सवाल ना पूछे अभी आप अभी तो 23 सिखा रहे हैं आपको चलिए सब कुछ बच्चों का हो सकता है college में internal हो और interest वाला topic सीखना हो तो उनके मैं डाल दूँगा उसका जो की interest वाला topic है मैं पहले उसके अंदर डाल दूँगा करा हुआ recorded है आप देखके समझ सकते हो बाकी मैं यहां कराऊंगा ही कराऊंगा मैं यहां तो sir कराऊंगा किसी हालत में चलिए sir ऐसे situation जब self occupied वाला case हो तो हमेशा याद रखना आपको सीधा start करना है एन ए वी से sir आपको fair rent पता है sir municipal tax का भी कुछ नहीं होगा नहीं minus किया जाएगा sir municipal tax क्यों नहीं minus करने दिया जा रहा माइनस करने देते तो हमारा income negative आता हमें फाइदा मिलता कहता है कि sewer tax इस लिए दिया जाता है कि आपके सामने street light है आपके सामने park है आपके सामने gutter बना हुआ है नाली बना हुआ है इसकी facility ली रहे हो आप तभी तो दे रहे रहे है आपके और आपका किरायदा रह रह बैने संब्राइब शिव दो अब आप रहा है यहों थो आप जो समान खरीदते हो और समान ले लिया आपूने और पैमिंट कर दिया तो आपको तो समान मिल इस अगला हूँ आप speak में फिट तो ले रहे हो तो इस केस में गौर्रमेंट ने बोला भईया मुंसी पल्टेक्स हम नहीं देंगे माइनस करने तो यहां जीए जीए भी जो है सीदा निल या जीरो जो इच्छा है लिखिए लिख सकते हैं अब इसमें से क्या माइनस करेंगे सर ट्विंटीफोर ए व केस नंबर वन और केस नंबर टू सवाल मैंने एक ही रखा लेकिन आंसर क्या हुआ दोनों केस के अंदर डिफ्रेंट और बदल गया कोई दिक्कत कोई परिशानी दोनों केस में जो इतना पूछा जाए उसमें प्रॉब्लम बताईएगा सरेफ फिर हम तीसरे में आ मैं यही लिख देता हूं छे पे तो वो है एक और डाल दें यहां पर इसी के साइड में डाल देता है पार्टली लेट आउट पार्टली वेकेंट कोई बात नहीं करवाना तो सारा ही केस है मुझे आज ठीक असा इसको नमबर चार देने जा रहे हैं और इसको नमबर पांच दे दिया इसको छे इसको साथ एक और केस है हाला कि वो तो बाद में देख लेंगे सेकिंड में जीए भी कहा है जीए भी वे भी सब खतम सीधा जब सेल्फ उक्यूपाइड है स्टार्टी एने वी से करना है कोई कैलकुलेशन नी वर्किंग नोट भाई आपको पता चल गया सेल्फ उक्यूपाइड है सीधा एने वी निल लिखो और स्टार्ट करो बात खतव नोट भी नहीं देना वो पता एक्जामनर को अभी कमेंट वाले हैंड रेस का जवाब मैं नहीं दूँगा जितने बच्चे हैं सभी जो भी है चैट में पूछिए clear, चलिए, अब case number 3 पे आते हैं, vacant की बात करते है, case number 3 vacant, इसके लिए next page का इस्तमाल कर लेता हूँ जैसे ही यह सारे situation खतम, 80% chapter खतम house property क्या था हमारा situation, vacant for full year, ठीक है vacant for full year, sir case number 4, 4 ने 3 case number 3, ठीक है चलिए, सवाल लिख लेते हैं, municipal value, fair rent, standard rent, actual rent municipal value, एक लाग, दो लाग, डेड़ लाग, निल, निल, empty, 10%, sir ये एक सवाल है, जिसका अंसर, अब देखे वेकेंट का मतलब क्या होता है, अब ध्यान दीजिए के अंदर ना, एक फाइदा उठा लेते हैं, government क्या कहता है, एक फाइदा किस तरीके से, माल लेते हैं, आपका घर है, और जो घर है, वो vacant है, और एक साथ में आपका, जहां में घर है, यहां पे आप खुद रहते हो, और साथ वाला मकान भी आपका यह house, इसको किराये पे देना है, लेकिन आप क्या कर रहे हो, किराये पे देना चाहते हो, कोई किराये दार आ नहीं रहा तो नहीं दे पाए, आप क्या करते हो, यहां पे अभी किराये दार आएगा, तब देखेंगे, आप यहां पे जाके अराम कर रहे हो, आप यहां पे जाके के अंदर तालाबंद होना चाहिए आप उसमें अपना प्रस्नल एक्टिविटी कोई भी नहीं करोगे और ये प्रूफ करना जिम्मेदारी आप की है कि आपके घर में तालाबंद था अगर आप ये प्रूफ करने में नाकामियाब हो जाते हो कि तालाबंद था या नहीं था तो आपके उपर गORնमेंंट टिक्स लगा देगा तो वेकंट का मतलब पूरा खाली यानि आपका घर क्या होना चाहिए वेकंट के केस में घर आपका लॉक होना चाहिए सर रूफ तो यही कहता है तो वेकंजी के केस में सवाल का अंसर देखिए हम स्टार्ट करेंगे मुंसिपल वेल्यू सर मुंसिपल वेल्यू फिर लिखेंगे फिर लिखेंगे अब देखो फिर रेंट वन लिखना मैं छोड़ रहा हूँ इन दोनों में से क्या होगा हाईर और इस्टेंडर रेंट कितना है हमारा आपको सीधा इए आर पे लेके आ रहा हूँ मैं एक्सपेक्टेड रेंट इन दोनों में से मन में कैलकुलेट करोगे हाईर और इन दोनों में से लोवर तो एक्सपेक्टेड रेंट क्या हो गया टेड़ लाग रुपे एक्सपेक्टेड रेंट क्या हो गया सर टेड़ लाग एक्चुल रेंट क्या है एक्चुल रेंट 0 तो ऐसे situation में अब आएगा GAV सर GAV क्या आएगा law कहता है इन दोनों में से क्या हो higher लेकिन आपने बोला higher कैसे ले सकते हो हमारा घर तो ताला बन था कोई रही नहीं रहा था इसमें तो और आपने प्रूफ भी कर दिया तो फिर ऐसे situation में क्या ले लोगे आप lower यानि आपका क्या रहेगा 0 रहेगा पहले यहाँ देखिए सर municipal tax जो paid किया minus कर सकते हो allowed क्योंकि आपने benefit ही नहीं उठाए हो वहां का तो यहाँ पे आपका municipal tax भी minus करना allowed है सर municipal tax भी minus करना allowed है तो अगर कोई municipal tax हुआ तो हम minus करेंगे otherwise less empty मान लेते हैं कि empty 10% है that is 10,000 और यहाँ पे आजाएगा 10,000 minus का NAV बहुत rare case होता है जब आपका घर पूरे साल खाली पे हो ऐसा possible ही नहीं है कि आपका पूरे साल की रहदार ना मिले लेकिन जब अगर ऐसा situation हो जाए तो आपका इस तरीके से calculation किया जाएगा यहाँ पे municipal tax क्या है allowed है बच्चों के कहना है सर मेरिज हॉल वगएर है तो साल में कुछ दिन के लिए vacant रहते हैं वो देखो house property का मैंने कहा एक और अगला case आएगा ना चौथा पार्टली वेकेंट और पार्टली आपका लेट आउट कुछ दिनों तक खाली और कुछ दिनों तक एक दिन भी इवन दो लेट आउट हो गया ये बात भी ध्यान रखना ये वाला case है पूरा ताला बंद है तब एक दिन भी क्रहेदार आए और फिर चले गए तो आप ये मत मान लेना ये वेकेंट वाला case है ठीक है चलिए सर अगले case पर आजाते है case number case number 4 सर क्या था case number 4 partly let out and partly vacant सर partly let out और partly vacant चलिए example सर फटा फट से हम case करेंगे तो example इसी को उठा लेते हैं बस थोड़ा बदलाव करने वाले सर क्या change करेंगे अब यह तो इस है कि रिमेनिंग आ वेकेंट अजिए का या इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस वाल में इग्जामिन यहां पर थोड़ाइसी आपको नौ पर सवाल ठीक है यानि सवाल है थोड़े सा लेट आउट और थोड़ा सेल्फ उक्यूपाइड इसको मैं दो केसिस में बना के कराऊँगा ताकि आपको पूरा क्लियर हो जाए अच्छे से कि सॉल्यूशन इसका सॉल्यूशन मैं स्ट्राइड करता हूं क्योंकि जरूरत यहीं पर करने की है सर मुंसिपल वेल्यू एक लाग सर फेयर रेंट दो लाग सर इस्टेंडर रेंट डेड लाग यहाँ तक सब को समझ में आ रहा है expected rent मैंने directly निकाल लिया कितना डेड़ लाग सबको समझ में आ रहा है higher lower मन में calculate कर सकती है अब actual rent receive and receivable सर यहाँ पे तो होगा कहता है हमारा घर 5 महिने तक किराय पे रहा और बागी के महिने खा ली था और 12,000 रुपे किराय है सर 12,000 इंटू में 5 कितने हो गए 60,000 अब सवाल आता है सर क्या ले lower ले या फिर higher ले अब अगेन मैं vacant की बात कर रहा हूँ vacant का मतलब 5 महिने तो किराय पे था बागी के 7 महिने vacant का मतलब क्या है सर बागी का remaining जो 7 month है remaining 7 month खाली का मतलब what वहां पे lock लगा होना चाहिए मैं उसके लिए केस कर रहा हूँ वहां पे क्या लगा हुआ है lock ताला लगा हुआ है कोई नहीं रहा है कुछ भी नहीं है वहां ठीक है हुआ यह अब government कहेगा कि भाईया हम rule लगाएंगे कि क्या rule लगाएंगे कि कहीं आप जूट तो नहीं बोल रहे है rule यह लगाए जाएगा हम आपके rent मान के assumption लेते हैं कि आप 12 महिने तक अगर आप किराये पे दे रहेते हैं 12 महिने तक तो आपका होता कितना तो मैं बोलता उनको सर अगर मैं 12 महिने तक देता तो होता आपका एक लाख लेकिन गौवर्मेंट कहता है तो अब भी मेरा जादा है अब भी मेरा ही जादा है तो ऐसे situation में जब expected rent आपका गौवर्मेंट का rule की according जादा बन रहा है तो गौवर्मेंट ऐसे situation में यानि आपका rent जो है वो government rules से कम जा रहा है तो government कहता अब हम आपकी नहीं सुनेंगे हम इन दोनों में से लेंगे higher इन दोनों में से क्या लेंगे हम higher, यानि sir यहाँ पे जो GAV बनेगा मैं बोल रहाँ इसको दो case बना के कराऊँगा GAV बनेगा वो बनेगा 1,50,000 minus empty कर देंगे अब empty 10% that is a 10,000 अब आगे हमारा 1,40 थोड़ा formatting मेरी bigger जरूर रही है यहाँ पे लेकिन आपको ध्यान रखना है बस 1,40 यह आगे हमारा N मैं NAV कहलूँ NAV तक ही निकाल के छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें question में कहा है नहीं कि आगे कहां तक करना है लीजिए तो मैंने NAV निकाल के छोड़ दिया बाकी तो आपको पता ही 24 यह देंगे हम कितने percent 30% उसकी कोई ज़्यादा नहीं पहला case समझ में है दूसरा case जब तक नहीं करूँगा और जब तक रुपे मेहने का 20,000 रुपे मेहने का rent होता सर तब क्या होता solution मैं यहां कर रहा हूँ इसका solution सर तो क्या होता मैं सीधा उठाऊंगा किस से confusion होगी हमारा expected rent आपका तब भी वही रहेगा सर expected rent कितना रहने वाला था एक लाख पचास अजार और सर expected rent के बाद अगर बात करें हम actual rent तो actual rent तो तब भी रहेगा सर आपने बोला 20,000 और पांच महिने के लिए है तो कितना आने वाला है एक लाख अब मुद्दे की बात है सर higher lane lower अब government बोलेगा भी या मेरे इसाफ से बनता है पूरे साल का डेड़ लाख अब हम चेक करेंगे कि तुम्हारा rent पूरे साल का कितना बन रहा है अब इसका rent पूरे साल का बन रहा है कितना 2,4,000 यानि हमारे रूल से तो तुम ज़्यादा ठीक ठाक ले रहे हो तो ऐसे situation में अब आप जूट नहीं बोल रहे है तो इसका मतलब lower ले लेंगे और यहाँ पे जी ये भी निकल के आएगा आपका सर 1,00,000 और मैंने again कहा यहाँ पे आपका घर खाली है यह आपको proof करना है rule number 4 लग जाता है यहाँ पे कि आप बिल्कुल सच बोल रहे हो और assessing देखो यहाँ पे एक होता है unrealized rent उस पे भी rule number 4 लगता है यहाँ पे आपने सारी बाते समझा दी और income tax officer को लगता है कि भाया यह genuine है तो तो वो lower लेके चलो ठीक है अगर उसको लगता है कि आप गलत बोल रहे हो अब भी तो वो higher लेके यहाँ पे text निकालेगा लेकिन ऐसे situation में जब भी सवाल देखे गए है आपके exam के अंदर चाहे है आपके किताब में तो वहाँ पे उस situation को ऐसे compare किया जाता है जब partly vacant होगा तो कैसे compare करोगे आपका एक part आगया उसके बाद आपको देखना है सर टोटल कितना बन रहा है उसके इसाब से higher या फिर lower ले लोगे यहाँ पे क्या ले लिया मैंने lower और minus कर दीजी आप क्या municipal tax और municipal tax कितना minus करना है सर 10% that is 10,000 और आपका NAV आ जाएगा 90,000 मैं थोड़ा उपर करके दिखा देता हूँ इसको 90,000 आ गया और यह आ गया NAV ध्यान दीजीएगा काफी गलती करते हैं ऐसे example मैं दिखा भी दूँगा और कर भी लेंगे पहले आप समझिए यानि सर हमारा rent सरकार के rent से कम बन रहा होगा तो तो higher वाला concept आजएगा विकिंसी में हमारा rent सरकार के rent से ज़्यादा बन रहा होगा तो कौन से वाला आजएगा lower वाला आजएगा वो हमें एक assumption लिखे calculation करना होगा बताइए यहां तक कोई doubt clear है तो सर कितने point कर लिए हमने हमने अगर देखा जाए यही तो था हमारा 4 point हो चुका है पांचवा है partly let out और partly self occupied on the basis of time चलिए on the basis of time वाला करते है situation number यानि case number कौन सा 5 ही है ना चार था ने याँ पर पांच चा when house property partly let out and partly self occupied on the basis of time on the basis of time चलिए सर एग्जाम्पल ले लेते है time का मतलब क्या है देख लेते है fair rent एक लाक municipal value दो लाक standard rent एक लाक स्तीस अजार actual rent पी सजार पर मंथ actual rent पी साजार पर मंथ municipal tax पच्च्च अजार आउट आफ वेच आउट आफ वेच 10,000 पेड क्रिफ हमने 10,000 पेड किया है लाइन पाइन प्रपर क्रिंट आउट वेच प्रपर्टी लाउत वेच आयट अछ bites ब्रामाइन रमाइन यह हमारा पूरा सवाल इसको भी दो केसिस बना के करेंगे मैं अभी थोड़ी मैनत जरूर कर रहा हूँ लेकिन जब सारा खतम हो जाएगा तो एक बार में समझो चेप्टर का सारा पार्ट खतम क्योंकि यहीं पर जो पार्ट है उसके बाद तो higher-lower calculation का पार्ट रहाता है हम सीधा question पहेंगे इतने provision है नहीं इसमें चलिए सर answer answer की बात कर रहे है इसको भी दो पार्ट में कर लेंगे पहली बात अब यहां पे देखो कहता है के मैं self occupied रहूंगा मैं खुद रहूंगा और मैं rent पे भी दूँगा दोनों बाते कह रहा है वो तो rent की बात करें तो rent पे कितना टाइम है सर rent पे मैंने कह दिया के let out for 8 मैंने और खुद कितने मैंने रहेगा तो देखा जाए आपका यहां पे तो कुछ time हम रह रहे हैं कुछ time वो रह रहा है ऐसे situation में जब हम calculation करेंगे तो कुछ भी ratio में divide नहीं होगा यानि कहीं सोचो के 4 महीने का लग निकाल लेते हैं और 8 महीने निकाल लेते हैं ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला ऐसे situation में हमारा calculation होगा normal manner तो note calculation as normal manner sir calculation as normal manner nothing could be change कुछ भी change नहीं हो सकता है यहां पे sir क्या चीज़ है यहां पे sir sir सबसे पहले हम लेंगे में क्या मेस मुंसिपल वैल्यू सर दो LAG दो लाओ है ना fair rent एक लाओ hire ले लेंगे standard rent 31 तो sir expected rent कौन बताएगा सब्सक्राइब 31 आ गिया Sir expected rent अब actual rent actual rent कितना है sir इंटू में कितने मैंने आठ मैंने रह रहा है न तो आठ से लिखेंगे एक साथ अब बताईए क्या होना चाहिए रूल गौर्मेंट क्या कहने वाला है गौर्मेंट कहता है मेरा रूल कहता है एक लाग तीस अजार लेकिन आप बोल रहे हो एक लाग साथ हजार तो हम आपकी बात को मानेंगे और यहाँ पे आपको एक साथ जी ये भी ले लेंगे माइनस कर देंगे सर एमटी और एमटी कितना है सर एमटी है हमारा यहाँ पे पच्चिस अजार जिसमें से दस अजार पेड है तो बताओ कितना माइनस करें जितना पेमेंटे स्रिफ वही माइनस करेंगे यह आ गया एक लाख पचास अजार एने वी पहला केस देखिए यानि कुछ भी तीन मेहने आठ मेहने और चार मेहने में कोई काम नहीं है सारा नॉर्मल मेहने से होगा आठ मेहने चार मेहने का कोई सवाल ही नहीं है सब नॉर्मल मेहने सवाल में थोड़ा एडिंग करूँगा मैं पहले यहां तक किसी को दिक्कत सवाल में एडिंग करूँगा सपोस करो यह होता चार मेहने और हम रहते आर्ट में ऐसा हो सकता था था तो अब इसी के साथ कर लेते हैं ठीक है ज्यादा हम मैंने यहीं पर कर दिया कि इसका कलर चेंज कर दे न तो सर दूसरा केस के लिए मैंने इस साइड लेके चल रहा हूं समय तो मैं सीधा आ जाता हूं इर पे यह तो दो लागी रहेगा एक लाग रहेगा एर 130 रहेगा सर अब रेंट कितना आ जाएगा अगर 4 मैंने देता है तो 80 कितने आ गए 80,000 अब रूल के according देखो तो आप मैंने कहा था विकेंसी का case होगा तब आपको allowed lower किया जाएगा लेकिन यहां तो आप रह रहे हो ऐसे situation हो government कहता है कि आप रह रहे हो हमें पता नहीं आप कितने दिन रह रहे हो तो यहां पर hire लिया जाएगा और जी यह भी माना जाएगा आपका सर कई जगह पर government का यह ऐसा rule है ना जिसको बोलते हैं कि सही भी नहीं है ताकि लोग उसका फाइदा उठा ना पाए simple सी बात है बस इसलिए है तो सवाल में जैसे situation दिखे तो आपको simply वैसे follow करना है तो सर यह था हमारा case number 5 अब चलते हम case number 6 case number 6 में क्या है time basis पे area basis पे case number कौन सा है 6 5 6 है ना वन हाउस प्रपर्टी लेट आउट लेट आउट अब पर्टली on the basis on the basis area on the basis area सर जब ऐसा situation हो ना तो इच आइटम या इच इन्फोर्मेशन distributed in the area ratio time वाले में distribution allowed नहीं था लेकिन area वाले में law ने कहा के हर चीज को आप distribute कर दोगे area के ratio में सवाल देख लेते हैं कहता है और ये वाला सवाल ना ज्यादा से ज्यादा पूछा जाता एक्जाम में m v 12,00,00, f r 15,00,00, s r 16,00,00, actual rent एक लाख बीस अजार पर मन्त ठीक है मुंसिपल टेक्स 20% आगे जो मैं लाइन कह रहा हूँ वो ध्यान से देखना हाउस प्रोपर्टी हाउस प्रोपर्टी 60% एरिया लेट आउट एंड 40% एरिया सेल्फ उक्युपाइड यानि आपको एरिया बता दिया 60% बहिया मैंने किराय पर दे दिया 40% पर हम खुद रह रहे है तो ऐसे सिचुएशन में आंसर कैसे निकलेगा इच आइटम डिवाइड हो जाएगा उसके एरिया के बीसिस पर तो चलिए सर अब इसके अंदर दो यूनिट हो गए यूनिट नमबर 1 और यूनिट नमबर 2 कह सकते हो तो ऐसे situation में कैसे answer आएगा पटा फट देख लीजिए सर मैं यहां format और मेट नहीं लिख रहा है क्योंकि example लेके चल रहा हूँ मैं चलिए मुंसिपल वेल्यू बारा लाग फेर रेंट और स्टेंडर रेंट फेर रेंट सर पंदरा लाग इस्टेंडर रेंट तोरा लाग अब एक चिंज एक मिनट हमें इसको एरिया में बाट ना था ना अब आप कुछ भी ले लिजिए यहां मैंने ले लिया 40 परसेंट और यहां ले लिया मैंने यह आगया लेट आउट वाला एरिया यह आगया सेल्फ उक्यूपाइड वाला एरिया ठीक है तो मुंसिपल वेल्यू कितना है बारा लाग है सर बारा लाग को 60 और 40 में बाट और 7 बाटोगे अफ र को भी ऐसा ही बाटोगे अफ र कोई तो 6 लाग है और 9 लाग सर रेशो में बाटा जा रहा है एस living को भी बाटोगे ईस Very तो 46OL और नौ लाग छाथ हजार सर इसके बाद एक्सपेक्टिड रेंट आएगा एक्सपेक्टिड रेंट का यहां सवाल ही नहीं होता एक्सपेक्टिड रेंट का यहां सवाल ही नहीं होता यहां पर एक्सपेक्टिड रेंट का आएगा सम्में से हायर और फिर लुवर यहां पर एक्सपेक्टिड रेंट का यहां सवाल ही नहीं होता एक्सपेक्टिड रें 20,000 रुपे के महिने पे तो मैं दूसरे का निकाल रहा हूँ 1,20,000 गुणा में 12 तो 14,40,000 अब आ जाएगा हमारा सीधा जीए भी सर जीए भी इसका जीरो रहेगा और इसका आ जाएगा एक लाक यानि सर हमने इसका रेशो तो बाट लिया है अगर हम इसका रेशो ना भी जबते हो इसमें लग जाएगा सेल्फ उक्यूपाइड वाला कंसेप्ट इसमें लग जाएगा लेट आउट वाला कंसप्ट यानि दो कंसेप्ट इसके अंदर मर जो गए ठीक है तो चलिए सर लैस मुंसीपल टेक्स आप जवाब दीजिए मुंसीपल टेक्स कहते हैं 20% है तो क्या यहाँ municipal tax minus होगा? क्या इसमें municipal tax minus होगा? बिलकुल होगा. 20% कितना होगा? 72, यानि 1,44,000. यही होगा क्या? 7, 140, और 2, 4. ठीक है. अब यह आजाएगा NAV. यह तो 0 आगया NAV. माइनस कर दीजिए इसमें से. क्या आता है? 14,40,000 है. यह एक 0 कम लिखा है. 14,40,000 माइनस 1,44,000. कितने आ रहे हैं? 12,96,000. सर, यह case number 6 भी हमारा होता है. यहाँ पर खतम. देखिए कोई doubt. अगले case पर चले. देखिए फटाफ़क. सर, case 5 में empty less Q नहीं हुआ. और सर्विस इंजॉइ करेगा. case number 5 में empty less Q नहीं हुआ. करा तो है. normal manner होगा. honor तो कर रहा है. लेकिन यहाँ normal manner से empty allowed है यहाँ पर. अगला case लास्ट केस. सर, last case क्या है? यहाँ तक पहले डाउट देख लो आप एक बाद. क्यां क्यांग. और रहाँ यहाँ. यहाँ. क्या अे यहाँ. यहाँ. झाल